हेलो जी, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी दिन है बृहस्पतिवार का, तारीख है उनतीस जून, शाम का ये टाइम है और मैं लग गई हूँ अपने काम में। थोड़ा सा लेट ही आज जो है वो अपने काम में लगी हूँ और आज मैं बनाने वाली हूँ पेठे की सब्ज़ी। और बहुत दिनों के बाद जो है पेठे की सब्ज़ी मैं बना रही हूँ, क्योंकि क्या है कि आ, मैं अभी बाहर खुद जा नहीं रही हूँ सब्जियाँ वगैरह लाने के लिए और मेरे हिसाब से जो है वो कुछ भी नहीं चल रहा, सब्जियाँ वगैरह या कोई भी चीज़ है फ्रिज में मैं देखती हूँ, मुझे अपने हिसाब से कुछ जो है वो मिलता ही नहीं है। और स्पेशल बोल के मैंने ये जो है वो सब्ज़ी जो है मंगवाई है। अगर मैं ना बोलती तो वही आलू प्याज टमाटर जो है वो आने थे। तो और पिछले कुछ दिनों से पता क्या रहा मेरा जो है सब्ज़ी जो है एकदम चटपटी सब्ज़ी जो होती है ना मिर्च वाली, वो वाली सब्ज़ी खाने का जो है वो मेरा मन कर रहा है। लेकिन जो है सब्ज़ी में कितनी भी मिर्च मैं डाल लूँ, आजकल पता नहीं मिर्च कैसी आ रही है, बिल्कुल भी मुंह नहीं जलता है। और मेरी इच्छा ही ऐसी हो रही है कि मैं इतने दिन से खाली नमक और हल्दी वाली सब्ज़ी खा रही हूँ ना, तो इतनी ज़बरदस्त इच्छा हो रही है कि मैं मिर्च वाली सब्ज़ी जो है वो मैं खाऊँ। तो आज मैं उसी चाव से मैं किचन में लगी थी कि मैं मिर्च वाली सब्ज़ी जो है वो खाने वाली बनाऊँगी, मैं खुद बनाऊँगी मैं कहा। और धीरे धीरे करके अभी फॉर्म में वापस आना पड़ेगा क्योंकि बैक टू स्कूल होने वाला है, स्कूल खुलने वाले हैं, कहीं कहीं स्कूल खुल गए हैं और हमारे यहाँ पे मंडे से जो है वो स्कूल जो है वो खुल जाएंगे, तो रूटीन पर जो है अभी वो आना पड़ेगा। तो यहाँ पे पेठे की सब्ज़ी मैंने थोड़ा सा डाल दिया है पानी, और पानी डालकर इसमें लगवा दूँगी तीन सीटियाँ। तब तक मैंने जो है कुछ सब्जियाँ मंगवाई हैं वो भी मैं साथ साथ में वॉश करके रख दूँगी। अभी वॉश करूँगी तो सुबह तक अच्छे से सूख जाएंगी, या लेट नाइट सोई तो मैं रात को ही जो है वो रख दूंगी। इससे क्या होता है, सब्जियां साथ साथ में लेकर जब लेकर आते हैं ना, साथ में धुल जाती हैं, सूख जाती हैं, अच्छे से ऑर्गेनाइज करके हम रख देते हैं, फ्रिज में टाइम से लगा देते हैं, तो हमारी सब्जियां जो है गर्मी में ख़राब होने से जो है वो बच जाती हैं। नहीं तो इतनी महंगी सब्जियां जो है वो हो गई। हमारे यहाँ टमाटर जो है वो एक सौ बीस रुपये किलो जो है वो हो गए हैं। आपके यहाँ क्या भाव है ज़रूर बताइएगा। तो इतनी महंगी सब्जियाँ भाई ख़राब जो है वो नहीं की जा सकती हैं और बहुत ज़्यादा महंगा भाव जो है सब्जियों का हो गया है। तो मैंने क्या किया, एक बड़ा सा टमाटर लिया, एक बड़ा सा प्याज और मिक्सी में ही जो है उसको पीस लिया है। और जैसे मैंने कहा था कुछ चटपटी सब्ज़ी खाने का मन कर रहा है, तो मैंने दो मिर्च लंबी वैसे भी डाली, मैंने मिर्च उसमें काट के भी डाली। पता नहीं क्यों ऐसा कर रहा था काफ़ी चटपटी वाली सब्ज़ी खाऊं, फिर भी जो है बिल्कुल भी आ, मतलब चटपटी बनी नहीं और बेस्वाद अजीब सी सब्ज़ी जो है वो आ, बनी थी। मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत ही टेस्टी बनी थी, ये बना था वो बना था, बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनी थी। मुझे इसका स्वाद ना बिल्कुल भी अच्छा जो है वो नहीं लगा था। तो दोबारा एक बार फिर से इसके अंदर जो है वो मैं मिर्च काट रही हूँ।
पता नहीं मुझे ये लगा कि इसमें मिर्च कम है और दोबारा मिर्च काटने के बाद भी इसमें जो है वो मुझे कोई चटपटापन जो है वो नज़र नहीं आया। और जब मैं खाना खाने लगी ना, जिस चाव से मैं बैठी थी कि आज तो मैं <laughs> बहुत लजीज सब्ज़ी खाऊंगी, और आज सब्ज़ी सच कहूँ बिल्कुल भी अच्छी जो है वो नहीं बनी थी। जितनी अच्छी जो है दिखाई दे रही है ना उतनी अच्छी टेस्ट में बच्चों के हिसाब से तो कम मिर्च वाली ठीक थी, लेकिन आ, मतलब मेरे हिसाब से जो जिस चाव से मैं लगी थी ना कि ऐसी बनाऊँ वैसी बनाऊँ, ये खाऊँ वो खाऊँ, तो वो वाली सब्ज़ी जो है वो नहीं बनी थी। बच्चों के टेस्ट के अकॉर्डिंग तो सब्ज़ी जो है वो अच्छी थी, मेरे टेस्ट के अकॉर्डिंग सब्ज़ी अच्छी नहीं थी। तो बस साथ साथ में अभी अपना टाइम बचाने के लिए दूसरी एक तरफ सब्ज़ी बनती रहेगी, दूसरी तरफ मैं तवा चढ़ा दूँगी और साथ साथ में रोटियाँ सेकना जो है वो शुरू कर दूँगी। और क्योंकि क्या होता है ना, पेठे की सब्ज़ी को जब मैं खुला बनाती हूँ उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि उसमें काफ़ी सारी नमी होती है, मॉइस्चर होता है, तो उस मॉइस्चर को दूर करने के लिए काफ़ी देर तक उसको खुला जो है वो बनाना पड़ता है। और फिर उसके बाद जो है धीरे धीरे बीच बीच में मैं रोटियाँ सेकती रहूँगी और बनाती रहूँगी। और इसी बीच जो हिमांक के पापा आ गए थे, मतलब सब्जियाँ वगैरह वही लेकर आए थे, आते टाइम मैंने बोला था, तो वो अभी तक ना अपना जो है नहाना धोना और पूजा पाठ करेंगे, तब तक मैं रोटियाँ जो है वो सेक दूँगी। अब पहले मैं क्या करती थी कि सबको ना गर्मा गर्म रोटियाँ जो है वो सर्व करती थी। अब मैं क्या करती हूँ कि पहले जब तक सारे बैठते हैं एक जगह तब तक चार पांच रोटियाँ सेक लेती हूँ, सबको एक साथ देना शुरू कर देती हूँ, बच्चों को भी और हस्बैंड को भी। बाद में क्या एक एक करके गर्मा गर्म दे देती हूँ। ऐसा नहीं करती हूँ कि वो सारे एक साथ बैठेंगे तब मैं लगूँगी, पहले करती थी लेकिन अब नहीं करती हूँ। अब तो अपना टाइम बचाने की पूरी कोशिश करती हूँ, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा जो है वो हो गई है और हल्की फुल्की बारिश होती है और उसके बाद फिर से जो है वो गर्मी शुरू हो जाती है। पता नहीं कैसा मौसम जो है वो चल रहा है। इस बार तो ना सर्दी में कुछ समझ में आ रहा था मौसम का, ना गर्मी में कुछ समझ आ रहा है मौसम का, पता नहीं क्या कुछ जो है वो चल रहा है। तो बस अभी फटाफट से गर्मा गर्म रोटियां सेकूंगी सबके लिए और फिर उसके बाद जो है सबसे पहले मैं बच्चों को दूंगी, बाद में हस्बैंड की थाली जो है वो लगाऊंगी। उनकी थाली का क्या रहता है कि मैक्सिमम वो खुद लगा लेते हैं, मुझे इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है लगाने की, वो खुद अपने हिसाब से जो है वो लगाते हैं, क्योंकि उनका ना टेस्ट <laughs> एकदम थोड़ा सा ना मेरे टेस्ट के अकॉर्डिंग बहुत कम मैच होता है। उनको थाली में पूरा प्रॉपर वो पूरे पूरी थाली जो कहते हैं उनको वो चाहिए होती है, और वो अपनी अभी आजकल थाली अपनी खुद बना रहे हैं, क्योंकि इस कंडीशन में अभी मैं हूँ नहीं कि एक प्रॉपर पूरी थाली मैं इनको बना कर दूँ। धीरे धीरे अभी मैं जो है वो काम करने की कोशिश मैं कर रही हूँ। एक महीना हो गया है मेरे ऑपरेशन को, तो धीरे धीरे बैक टू रूटीन में मैं आ जाऊँगी, अच्छे से शरीर मजबूत हो जाएगा मेरा काम करने के लिए। अभी मैं तीन चार दिन में जैसे बच्चों के स्कूल भी खुल जाएंगे, तो इसीलिए जो है फिर जो है बिल्कुल धीरे धीरे काम करूँगी ना, उसमें टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है। जब मैं काम करने लगी थी ना करीबन दस बारह दिन पहले, बहुत धीरे धीरे मैं काम करती थी। और पहले की दस पंद्रह दिन पहले के आप ब्लॉग देखोगे और आज का ब्लॉग देखोगे, उसमें भी जो है काफ़ी अंतर आपको दिखाई देगा और मेरी स्पीड में आपको काफ़ी अंतर दिखाई देगा, मेरी चाल में अंतर आपको जो है वो काफ़ी दिखाई देगा। सारे काम जो है बिना किसी मदद के मैं कर रही हूँ। हाँ, झाड़ू पोछा और बर्तन के लिए हाउस हेल्पर लगाई है, लेकिन बर्तन के लिए हाउस हेल्पर को अभी मैं हटा दूँगी, बर्तन मैं खुद करूँगी, क्योंकि मेरा जो है देखो मजबूरी थी तो मैं लगाया हुआ था, लेकिन बर्तन साफ़ करवाने में मुझे वो मज़ा नहीं आ रहा जो मैं अपने हाथों से जो है वो करती थी। तो ये महीना मैं पूरा रखूँगी, उसके बाद खाली झाड़ू पोछा करवाऊँगी, क्योंकि झाड़ू पोछा में मेहनत अभी बहुत ज़्यादा लगती है, थकावट हो जाती है, कहीं ऐसा ना हो बना बनाया काम मेरा जो है वो ख़राब हो जाए। तो हर एक काम का जो है वो मैं पूरा ध्यान रख रही हूँ। जिस चीज़ में मुझे हेल्प की ज़रूरत होती है उसमें हेल्प ले लेती हूँ, नहीं ज़रूरत होती तो वो काम जो है चाहे घर का या किचन का है अपने हिसाब से जो है वो मैं कर लेती हूँ। और लाइफ में मैंने जो है मैं उन सारी महिलाओं को भी मैं कहूँगी जो मुझे कमेंट करके बोलती हैं दीदी आप हमें कुछ टिप्स ट्रिक्स बताइए कैसे आप इतने बड़े घर को मैनेज करती हैं, तो उनको भी मैं यही कहूँगी कि मैंने भी अपनी गलतियों से बहुत कुछ सीखा है, मैंने अपनी लाइफ से बहुत कुछ सीखा है और उसी सीखी हुई चीज़ों से ही आज के दिन मैं चीज़ों को मैनेज कर पा रही हूँ, पूरे घर को मैनेज कर पा रही हूँ, बच्चों को मैनेज देख पा रही हूँ, बच्चों का स्कूल, उसकी उनकी पढ़ाई, सारी चीज़ें जो है वो मैं देख पा रही हूँ। और धीरे धीरे एकदम से ज़िंदगी में कुछ भी सीखने को नहीं मिलता है, हर स्टेज पे आपको अलग अलग चीज़ें जो है वो सीखने को मिलती हैं। मुझे भी हर ज़िंदगी के हर स्टेज पे अलग अलग चीज़ें जो है वो सीखने को मिली हैं, तब कहीं जाकर जो है मैं आज अपने घर को, अपने बच्चों को, अपने किचन को, हर किसी की इच्छाओं को ध्यान में रखते हुए मैं अब सारी चीज़ें जो है वो बिना किसी के हेल्प के अच्छे से जो है वो मैनेज कर पाती हूँ। डे टू डे लाइफ में भी मैं आपको बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स जो है वो मैं बताती रहती हूँ जो मैं फॉलो करती हूँ। बिल्कुल भी टाइम मैं अपना किसी भी चीज़ के लिए वेस्ट नहीं होने देती हूँ। अगर मैं खड़ी हूँ किचन में, अगर कोई मान लो तड़का रेडी हो रहा है, तब तक अगर मेरे पास इसी बीच जो है टाइम होता है तो मैं बाकी के कोई एक्स्ट्रा छोटा मोटा जितना काम होता है मैं अपने वो काम जो है वो निपटा लेती हूँ। नेक्स्ट मॉर्निंग हो गई है, यहाँ पर बन रही है तुरई की सब्ज़ी। पेठे की सब्ज़ी भी बहुत दिनों के बाद बन रही है और तुरई की सब्ज़ी भी जो है वो बहुत दिनों के बाद, यानी तोरी बोलते हैं हमारे यहाँ पे, वो सब्ज़ी बहुत दिनों बाद जो है वो बन रही है। अभी मैंने पता है क्या, दो हरी मिर्च काट दिए, दो हरी मिर्च वैसे भी डाल दिए, पता नहीं चटपटी बनेगी या नहीं बनेगी, आपको तड़के में अलग से दिखाई भी दे रहा होगा। और हिमांक देख लो, हिमांक की तबीयत अभी जो है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं हुई है, उसके चेहरे से आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो। पता नहीं उसके साथ क्या होता है, कुछ टाइम वो सही रहता है, फिर बुखार बनता है ना, लास्ट टाइम भी इसको बुखार बना था ना, करीबन सात आठ दिन तक जो है वो उसको बहुत तेज़ बुखार बना था। और वो मतलब जो है बिस्तर से इतना एक्टिव बच्चा था वो, लेकिन अभी वो ना बुखार होता है वो बिस्तर से बिल्कुल भी नहीं उठता है, चाहे वो आ, मतलब खेलता रहता था बच्चों के साथ, लेकिन अब पता नहीं उसको हो क्या गया है। उसकी अभी दूसरा डॉक्टर जो है उसके लिए हम चेंज करेंगे। अभी व्लॉग का एंड करूँगी मैं यहीं पे, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching, मिलते हैं।